कुछ दिन पहले तक ये पाँच लोगों का आशियाना था, लेकिन भूकंप के दो बड़े झटकों ने इन्हें बेघर कर दिया। रात को तापमान माइनस सात तक जाता है, लेकिन कोई विकल्प भी तो नहीं है। अब अजनबियों के साथ खाना भी पड़ता है और रहना भी।
Sağ olsunlar bu çadırları bize verdiler barınmamız için çünkü evlere giremiyoruz.
बच्चों को लेकर बाहर भागे थे उस सुबह। एक दिन बाद टेंट की छत मिली जिसमें गुजारा करना पड़ रहा है।
Korkuyoruz evde çatlaklar var. Burada bize her türlü şeyi sağladılar aslında.
बच्चे रात को अचानक जग जाते हैं डर के मारे। हम अपने घर को बहुत मिस करते हैं।
Ee, tuvalet kurdular, elektriği çekiyorlar.
पिछले दस दिनों में हम में से कोई भी नहा तक नहीं सका है।
Yani yavaş yavaş organize bir şekilde yapıyorlar her şeyi.
तुर्की और सीरिया में आए इस भूकंप ने लाखों इमारतों को ध्वस्त कर दिया है और कई शहर कस्बे वीरान हो चुके हैं। इन सभी शहरों के निवासी तब से कैंपों में हैं, जिनकी तादाद बढ़ती जा रही है। लेकिन इन कैंपों को रहने लायक भी तो बनाए रखना पड़ेगा। बढ़ते समय के साथ इस बात की उम्मीदें धुंधली होती जा रही हैं कि और सर्वाइवर्स निकाले जा सकेंगे, लेकिन एक बड़ी चुनौती अब इमर्ज कर रही है, क्लीन टॉयलेट्स, साफ पानी और फ्रेश खाना प्रोवाइड करने की। लाखों लोग अभी भी तुर्की में इस तरह के कैंपों में रह रहे हैं, बिना ये जानते हुए कि वो अपने घर कब वापस लौट सकेंगे। तुर्की के प्रभावित शहरों में कम्युनिटी किचन शुरू कर दिए गए हैं, जहाँ लोग बाग आकर खाना खा सकते हैं। कई जगहों पर राशन बंटते भी दिखा। सरकार के साथ साथ बाहरी देशों और संस्थाओं से मदद तो आ रही है, लेकिन इतने बड़े पैमाने पर आई आपदा के कई पहलू होते हैं।
A few friends uh, in Aleppo, they said that city almost demolished and there's a cholera epidemic there.
अलेप्पो में साथियों ने बताया कि शहर तकरीबन खत्म हो चुका है और हैजा फैल रहा है।
And because I'm in touch with, uh, as a volunteer working with a huge number of people working
नेक इरादों के बावजूद यहाँ भेजा जाने वाला खाना कुछ समय के बाद खराब होकर नुकसान पहुँचा सकता है और इन्फेक्शन की वजह बनता है।
there's a lot of work in our hand and we're trying as best as we can all together.
हमारे पास आगे अभी बहुत कुछ करने को है।
43 साल के सहीन की दक्षिणी तुर्की के समाज में अच्छी साख थी। मिनटों में सब कुछ बदल गया। अपने चाचा के परिवार के शवों को इन्होंने खुद बाहर निकाला और जिस जगह पर हमसे बात की, वहाँ कुछ दिन पहले इनका अपना घर था।
Ee, saat dördü
उस समय कोई मदद के लिए नहीं आया था। मैंने खुद कई लोगों को अपने स्टाफ के साथ गिरी हुई इमारतों से निकाला। न खाना था, न कुछ गर्म रखने को, सिर्फ ठंड थी बस। बाद में जाकर कुछ खाना मिला और अब ये टेंट ही हमारा जीवन है।
aşağı indik.
ये कोयले के राशन की कतार है। हीटर और बिजली के अभाव में कोयले का ही सहारा है, लेकिन कैंपों के इर्द गिर्द सफ़ाई बनाए रखना भी बड़ी मुसीबत बन चुकी है। ज़ाहिर है, शहर के शहर अब घरों के बाहर हैं।
Initially, it was more of the injuries load.
शुरुआत में हमारे पास आने वाले मरीज घायल थे, लेकिन अब इन्फेक्शन वाली बीमारियों के मामले आने शुरू हो गए हैं और ऐसा हर बड़ी आपदा के बाद देखा जाता है। पीने वाले पानी की सप्लाई बंद होने की वजह से पेट और स्किन इन्फेक्शन के मामले बढ़े हैं।
Infections are coming now.
प्राकृतिक आपदाओं का असर लंबे समय तक दिखता है। बड़ी तादाद में अपनों को खो देने वाले इन लोगों को अफसोस करने का भी समय नहीं मिल सका है और ज्यादातर इन हालातों से निकलना चाहते हैं। काशिफ़ सिद्दिक़ी के साथ नितिन श्रीवास्तव, बीबीसी, तुर्की।